Hello students, आज हम लोगी बहुत बड़ी confusion को solve करेंगे जो की है debtor और trader के बीच में अब debtor कौन होता है? debtor वो person होते हैं जिनको हमने credit पर sale किया होता है जैसे मेरी shop है और मेरी shop कर कोई बच्चा आया वो biscuit या packet मांग रहा था और मैंने उसको वो दे दिया, उसने मुझे बतले में पैसे नहीं दिये और वो बन गया मेरा debtor, मैंने credit पर उसे sale कर दी ऐसे ही मैंने जो biscuits करी दे किसी company से, मैंने उनको पैसे नहीं दिये और वो बन गया मेरी creditor, मतलब creditor वो person है जिनसे हमने credit पर purchase किया होता है और debtor वो person होते हैं जिनको हमने credit पर sale किया होता है I hope आपको ये clear हुआ होगा, thank you